तो आदाब, नमस्कार, गुड इवनिंग। नौ बज चुके हैं और आज आज की जो कहानी एक्चुअली मैंने कुछ और सोचा था, लेकिन आ, मेरे पास इतने सारे मेल आए, एक लोगों ने इशारा दिया और बताया कि आपने गलती की थी। मैंने एक बार आप लोगों को plane crash की, चूँकि तीन ऐसे plane crash हुए हैं जो जिनका मैं गवाह हूँ, जिसको मैंने कवर किया था, पर गलती से उस वक्त इतना आइडिया भी नहीं था, तजुर्बा भी नहीं था Crime Tak की कहानियों को लेकर, तो जोश में आके मैंने तीनों कहानियों को एक साथ सुना दिया था, चाहे वो चरखी दादरी हो या मैंगलोर plane crash हो या फिर वो जिसमें माधव राव सिंधिया थे, और इन तीनों जगह पे मैं मौजूद था। तो बहुत सारे लोगों का कहना था कि वो चरखी दादरी के बारे में आपने जो कुछ कहा था वो चूँकि आपने मिला दिया तो घालमेल हो गया, तो अलग से सुनना है, और मैं कई दिनों से टाल रहा था इन चीज़ों को, लेकिन फिर आज भी बहुत सारे मेल आए तो मुझे लगा कि अब टालना नहीं चाहिए। तो मैंने जो कहानी सोची थी उसको साइड रखकर मैंने कहा कि आज उन लोगों की फरमाइश पूरी करते हैं जो चरखी दादरी के बारे में बहुत सारी चीज़ें जानना चाहते थे। तो ये बहुत जब Crime Tak बिल्कुल शुरुआत हुई थी तब शायद मैंने एक साथ तीन plane crash की कहानी सुनाई थी। तो आज मैं सिर्फ और सिर्फ चरखी दादरी के ऊपर आप लोगों को बताना चाहता हूँ, सुना, क्योंकि उसमें कई चीज़ें भी हैं जो उस दिन शायद मैंने नहीं बताई और लोगों की ये थी कि अलग से इस बारे में बताया जाए। तब मैं टीवी में नहीं था, प्रिंट में था, जनसत्ता न्यूज़पेपर में था, और 12 नवंबर 1996, 12 नवंबर 1996 हम लोग दफ्तर में थे, आईटीओ पे दफ्तर है, एक्सप्रेस बिल्डिंग, वहाँ बैठे हुए थे। शाम के करीब साढ़े सात बजे का वक्त होगा, सवा सात साढ़े सात का, आ, तभी ऑफिस में फ़ोन की घंटी बजती है और कहीं से खबर आती है कि दिल्ली के पास एक plane crash कर गया, और इसके आगे कोई खबर नहीं, कोई इन्फॉर्मेशन नहीं। अब सारे हम लोग अपने अपने घोड़े दौड़ाने शुरू कर देते हैं, हर रिपोर्टर, सारे जो सीनियर सब कुछ लगते हैं। मैं उस वक्त बड़ा जूनियर था, नया नया आया ही था, तो सभी अपने अपने सोर्स को, और मैं कंट्रोल रूम से लेके फायर ब्रिगेड, चूँकि ये सब खबर देते हैं शुरुआत में। कोई ऐसा इंसिडेंट होता तो फायर ब्रिगेड के पास भी कॉल आती है, दिल्ली पुलिस के कंट्रोल रूम में। देन एयरपोर्ट पे भी फ़ोन किया, एयरपोर्ट पे बाकायदा एक डीसीपी जो है वो एयरपोर्ट को देखते हैं, आईजीआई इंदिरा गांधी को। तो थोड़ी देर के बाद ही पता चला कि चरखी दादरी में एक दो plane आपस हवा में crash, एक साथ टकरा कर crash कर गए और ये इंसिडेंट हुआ है। तो जैसी ही खबर मिली, आनन फानन में हम लोग फोटोग्राफर के साथ भागे और दिल्ली में जितने भी चूँकि ज़्यादातर एक तो अखबार के दफ्तर या तो आईटीओ पे हैं या फिर पार्लियामेंट हाउस के पास दूरदर्शन के जो बिल्डिंग है आकाशवाणी का, उसके पीछे वहाँ पे सारी एजेंसीज और दफ्तर थे, या कनॉट प्लेस में।
तो मुझे आज भी याद है कि 90 परसेंट रिपोर्टर गलत डायरेक्शन में भागे थे खबर सुनकर। क्योंकि हम सब के दिमाग में ही था, चरखी दादरी आया तो हमने चरखी हटा दिया और दादरी पे फोकस किया। और दादरी बड़ा फ़ेमस था वो ग्रेटर नोएडा से थोड़ा सा आगे। तो हम सबको यही था। और दूसरा एक और भी जहन में था कि अक्सर plane को जब उड़ते हुए देखते थे और दिल्ली में लैंड करते हुए तो उसका जो डायरेक्शन होता था वो दादरी ही की तरफ़ होता था। तो हमें यही लगा कि दादरी ही है। लेकिन थोड़ी ही दूर आधे रास्ते पर गए तब तक फिर एग्जैक्ट लोकेशन पता चला कि वो दादरी नहीं बल्कि चरखी दादरी है और वो हरियाणा के डिस्ट्रिक्ट में आता है। तो खैर फिर सभी ने वापस अपनी अपनी गाड़ी मोड़ी और चरखी दादरी की तरफ़ भागे। करीब सौ किलोमीटर दिल्ली से है चरखी दादरी जहाँ पे इंसिडेंट हुआ था। और शाम का वक्त था, निकलते निकलते भी करीब आठ बज चुके थे। ट्रैफ़िक दिल्ली में तो होता ही है, उस वक्त भी था। और उसके बाद जब हम लोग चरखी दादरी पहुँचे थे तो मुझे याद है कि रात के करीब तब तक था सौ किलोमीटर, लेकिन वक्त ज़्यादा लगा और करीब साढ़े ग्यारह का वक्त था रात के। <clears throat> कच्ची सी सड़क पगडंडी हाईवे से छोड़कर जब हम लोग गुजरना शुरू हुए तो जो पहली चीज़ है मुझे याद है, फोटोग्राफर हमारे जो है वो अपना कैमरा चेक कर रहे थे और मैं लगातार यही सोचा था पता नहीं क्या हुआ क्या नहीं हुआ। तो पहली चीज़, एक ड्राइवर ने अचानक उसकी गाड़ी की हेडलाइट पड़ी एक पेड़ के ऊपर। जब आप दूरी पे होते हैं तो लाइट बहुत दूर तक जाती है, तो उस पर कुछ चमकीली सी चीज़ सारी टंगी हुई थी। तो उसने बोला पता नहीं क्या। अच्छा, जिस जगह पे हम थे वहाँ से अब ये था कि लोकेशन कभी भी शुरू हो सकता है जहाँ पे ये crash हुआ है। तो गाड़ी रोकी तो उतर के देखा तो उस पेड़ के ऊपर बैग था, जो मुसाफिर अपना बैग लेकर चलते हैं आमतौर पर ट्रेन plane में, वो बैग लटका हुआ था। उस बैग को देखते ही पहले तो हमारी सेहरन हुई कि अंदाज़ा हो गया कि आगे क्या होगा। और जिस जगह पे ये हमने बैग देखा उसके बाद फिर गाड़ी में बैठे, उसके बाद जब हम अपने वहाँ तक पहुँचते हैं जहाँ मेन crash साइट था, वो करीब करीब छः किलोमीटर दूर था और छः किलोमीटर के दायरे में सारा मलबा बिखरा हुआ था। तो खैर हम वहाँ पहुँचते हैं, वहाँ रात का अंधेरा था, गांव वालों की भीड़ थी और खेत के अंदर चारों तरफ मलबे और लाशें और अंधेरे में कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। और उस वक्त ऐसा भी नहीं था कि ये जो आजकल मोबाइल में है कि आप अपनी टॉर्च से सब कुछ देख लें, तो मोबाइल बहुत 96 में भी india में मतलब बहुत कम, और तब शायद उसमें ये टॉर्च लाइट वाइट भी नहीं हुआ करती थी। बड़ा सिंपल सा वो नोकिया का और मोटोरोला का आता था। तो जो फोटोग्राफर था वो अपने कैमरे के फ्लैश लाइट से उसने कुछ कुछ दिखाने की कोशिश की, बाकी कुछ गांव वाले थे वो थे तो, लेकिन फिर भी अंधेरा ही अंधेरा था। और फिर हमने जब देखना शुरू किया तो मतलब कुछ पल को तो ये लगा था कि वहाँ से भाग जाएँ, लौट जाएँ, क्योंकि वो देखा नहीं जा रहा था। अंधेरे में साफ साफ नहीं दिख रहा था, लेकिन जितना दिख रहा था वो भी देखने लायक नहीं था। हर तरफ मलबा, plane के टुकड़े, लाशें और डेड बॉडी के जलने की एक अजीब सी बू, क्योंकि जो सऊदी एयरलाइंस का plane था उसमें आग लग गई थी। तो बहुत सारी उसमें बॉडी जल गई थी और उस वक्त नीचे जब हम लोग पहुँचे थे तब भी आग की लपटें बहुत सारी जगह पे उठ रही थी अलग अलग जगहों से। तो आगे खैर इस बॉडी और लाशों के बारे में बात करें, उससे पहले फिर सारी चीज़ें जब पहुँच गए थे, फिर हम लोगों ने स्टोरी वहीं से फाइल की, फ्रंट पेज रोक के रखा गया था। तो जो पूरी खबर आई वो ये थी कि सऊदी एयरलाइंस की फ़्लाइट 763, बोइंग 747 था ये ये इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट से इसने उड़ान भरी थी और इसको जद्दा जाना था, सऊदी अरब। करीब साढ़े पाँच घंटे की जर्नी थी। शाम सवा छः के आसपास इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट से सऊदी एयरलाइंस ने उड़ान भरी। इसमें उस वक्त 289 पैसेंजर थे और 23 क्रू मेंबर, मतलब कुल मिलाकर 312, 312 मुसाफिर थे। तो जब इसने उड़ान भरी तो इसको चरखी दादरी के ऊपर से ये गुजर रहा था सऊदी एयरलाइंस। अब जाहिर सी बात है जब आप टेक ऑफ होते हैं तो आप फिर धीरे धीरे हाइट लेते हैं। इसी दौरान में दूसरी तरफ से कज़ाक एयर एयरलाइंस की छोटा plane था, आ, मालवाहक plane, उसमें गर्म कपड़े थे। नवंबर का महीना था, 12 नवंबर को ये इंसिडेंट हुआ। तो वो कज़ाक और वो उस एरिया से यहाँ पे हैं, बहुत सारे गर्म कपड़े लाके यहाँ पे जो बिजनेसमैन है वो सब बेचते हैं। तो उसमें सारे कपड़े सिर्फ भरे हुए थे, स्वेटर, कोट, ऊन के सारे कपड़े, ये सारी चीज़ें। और उस कज़ाक एयरवेज़ में टोटल क्रू मेंबर और जो सारे लोग थे उनके एम्प्लॉई, उन सबको मिला के 37 लोग थे, 37। तो वो उधर से कज़ाक कज़ाकिस्तान से आईजीआई पे उसको उतरना था। जब कज़ाक एयरवेज उधर से आईजीआई के लिए आ रहा था और मुश्किल से अब 100 किलोमीटर रह गया था एयरपोर्ट उसको लैंड करने के लिए, और सऊदी एयरलाइंस 100 किलोमीटर एयरपोर्ट को छोड़ चुका था। तो जब ये सऊदी एयरलाइंस अब धीरे धीरे हाइट पकड़ रही थी ऊपर, अभी तक वो करीब बारह तेरह हज़ार फीट के ऊपर था।
इधर से एयर ट्रैफिक कंट्रोल ने इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट के कजाक एयरवेज से ये कहा, चूँकि उसको लैंड करना था, नीचे उतरना था, तो वो धीरे धीरे हाइट उसकी कम हो रही थी। सऊदी एयरलाइंस की धीरे धीरे हाइट बढ़ रही थी। तो सऊदी एयरलाइंस अब बारह तेरह हज़ार फीट से फिर चौदह पंद्रह सोलह इस तरीके से उसको ऊपर जाना था। कजाक एयरवेज को अब धीरे धीरे नीचे आना था। तो जिस वक्त कजाक एयरवेज को एटीसी ने पहली बार जब यहाँ पे संपर्क किया लैंडिंग के लिए, तब उसकी हाइट थी अराउंड फिफ्टीन थाउजेंड, पंद्रह हज़ार की फीट पे वो उड़ान भर रहा था। सऊदी एयरलाइंस लगभग तेरह हज़ार चौदह हज़ार के फीट पे उड़ान यहाँ से हाइट पकड़ रही थी। तो यहाँ से उसको कहा गया कजाक एयरवेज को, चूंकि आपको लैंड करना है तो आप अपनी हाइट जो है वो फोर्टीन थाउजेंड फीट पे ले आइए। फोर्टीन थाउजेंड फीट पे लाने का मतलब ये था कि सऊदी एयरलाइंस उस वक्त फिफ्टीन थाउजेंड की फीट पे होती, तो दोनों रूट एक होता लेकिन हाइट ऊपर नीचे होता तो हेड कोलिजन नहीं होता। कहते हैं कि plane crash में बहुत सारे वजह हैं जिसकी वजह से कई दुनिया भर में plane crash होते हैं, लेकिन हवा में हेड कोलिजन आपस में दो plane के टकराने से कोई हादसा होने की गुंजाइश जो है वो zero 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 point one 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 percent आप मान लीजिए। मतलब एक आध लाख में कभी कभी ऐसा एक आध केस हो सकता है, ऐसे इंसिडेंट ना के बराबर होता है। इसकी वजह यही है कि बेशक आसमान खुला हुआ है लेकिन एयर ट्रैफिक कंट्रोल का पूरा ट्रैफिक होता है। plane के उड़ने का एक ही रूट पे भी अगर plane है, आप देखेंगे कई बार रूट एक ही है लेकिन हाइट में डिफरेंस होता है। तो यहाँ पे भी यही था, सऊदी एयरलाइंस को हाइट पे ऊपर जाना था, कजाक एयरवेज को लैंड करना था, इसलिए नीचे आना था। तो एटीसी एयर ट्रैफिक कंट्रोल दिल्ली में बैठकर यहाँ से उससे कहा जाता है कि आप अपनी हाइट 14,000 फीट पे रखिए। अब यही प्रॉब्लम एक हुई, कजाक एयरलाइंस का जो पायलट था, एक तो उसकी इंग्लिश जो है वो जो एक्सेंट जो समझ में आनी थी उसमें वो प्रॉब्लम थी उसको, तो वो इंग्लिश एक्सेंट को सही से पकड़ नहीं पाया, पहली चीज़। दूसरी चीज़ जहां पे एक कंफ्यूजन पैदा हुआ, कजाक एयरलाइंस का जो पायलट था और ये लोग जो आमतौर पे यूज़ करते हैं, ये यूज़ करते हैं मीटर और किलोमीटर। जिस तरीके से एटीसी वाले अगर कोई बात करते हैं तो जैसे उनका ये होता है कि कितना मीटर या कितना किलोमीटर, ये उसको बेटर बेटर समझते हैं इस टर्म को। जबकि बाकी जो दुनिया के जितने भी कंट्रीज़ हैं उनके जो पायलट हैं उनके लिए जो बेसिक टर्म है हाइट को लेके या फिर रूट को लेकर, तो उनका जो टर्म वो ज़्यादा बेहतर ईजिली समझते हैं वो है फीट या फिर नॉटिकल माइल्स।
तो कजाक वाले नॉटिकल माइल्स और फीट इसमें कंफ्यूज, उनको सिर्फ ये था किलोमीटर बताओ और मीटर बताओ। दूसरा अंग्रेजी का एक्शन एक्सेंट जो था, तो इस वजह से यहाँ से एटीसी कह रहा है कि आप फोर्टीन थाउजेंड पे हाइट पे आइए नीचे, और वो इस चीज़ को समझ नहीं रहा। तो अभी ये समझाने की प्रक्रिया जारी थी, एटीसी के साथ संपर्क में था। इसी बीच में धीरे धीरे इधर से सऊदी एयरलाइंस अपनी हाइट पकड़ रहा था, तो ट्वेल्व थाउजेंड से थर्टीन थाउजेंड, और चूँकि जब आप टेक टेक ऑफ करते हैं और अब आपको सीधे जद्दा ही उतरना है, तो आप फिर थर्टी एट फोर्टी थाउजेंड तक आप जाते हैं। और जब आप plane में आप, आप हमेशा देखेंगे कि टेक ऑफ के कुछ ही मिनटों के बाद आराम से थर्टी थाउजेंड के ऊपर की जो हाइट होती है वो कोई भी plane पकड़ लेता है, अगर उसकी जर्नी कम से कम मिनिमम एक घंटे की फ़्लाइट हो। तो सऊदी एयरलाइंस बहुत तेज़ी से हाइट पकड़ रहा था, और कजाक वाले को अब कहा जा रहा था कि आप फोर्टीन पे आओ ताकि सऊदी कम से कम फिफ्टीन सिक्सटीन पे चला जाए, तो दोनों में टक्कर नहीं होता। लेकिन यही प्रॉब्लम हुई कि कजाक एयरवेज का पायलट एक तो अंग्रेज़ी नहीं समझ पाया एक्सेंट ठीक से, और दूसरा वो फीट और किलोमीटर मीटर नॉटिकल माइल्स इन सब में उलझ कर रह गया। तो जब तक वो समझता तब तक कजाक एयरवेज की जो हाइट थी वो 14,500 पे थी। फाइव जो पूरी जो इंक्वायरी हुई उसमें उसको लाना था 14,000 पे, लेकिन जब तक बात चल रही थी और जितनी देर में सऊदी एयरलाइंस की जो plane वहाँ से आ रही थी तो वो 14,500 पे ही था, वो 14 पे नहीं आया। अगर वो 500 फीट और नीचे आता तो शायद ये इतना बड़ा हादसा ना होता, लेकिन 14,500 की फीट पे ऊंचाई पे था। और इसी दौरान जब तक ये बात हो रही थी एटीसी के संपर्क में था, अचानक सऊदी एयरलाइंस जो कि हाइट पकड़ रहा था वो भी 14,500 पे आ गया। और इस तरीके से चरखी दादरी दिल्ली से करीब 100 किलोमीटर दूरी पर शाम के छः बजकर बत्तीस मिनट पर ठीक उड़ान भरने के यहाँ से मतलब कुछ ही मिनट के अंदर ये दोनों हवा में चरखी दादरी के आसमान में यूं आ गए। हेड कोलिजन नहीं हुआ, लेकिन जो पंख है उससे टकरा गया दोनों के। जब टक्कर हुई तो आसमान में ही एक जो जितने विटनेस थे वहाँ के गांव के लोग वो सारे, उन्होंने देखा आसमान में एक आग का गोला, उन्हें ऐसा लगा पता नहीं क्या हो गया है। और फिर धीरे धीरे बैलेंस खोते हुए आग के गोले में तब्दील सऊदी एयरलाइंस चरखी दादरी में डगमगाते हुए नीचे गिरती है। कजाक एयरवेज में कोई आग नहीं लगी, वो टक्कर होने के बाद सीधे नोज के बल, नाक के बल नीचे गिरता है।
और उसके बाद हवा में जो कि टक्कर हुई तो बहुत सारी चीज़ें बिखर गई थी और उसी वजह से जो मलबा था सऊदी एयरलाइंस का और कजाक का, वो करीब आठ से दस किलोमीटर के रेडियस में, दायरे में फैल गया था। जिसमें पेड़ पे लाशें भी थीं, पेड़ पे बैग भी थे, सामान थे और वो वहाँ गिरा। तो इस हादसे में 312 लोग सऊदी एयरलाइंस में थे 37 कजाक एयरवेज में थे, कुल मिलाकर 349 ये सब के सब मारे गए। उसके बाद जब हम लोग पहुँचते हैं, फिर रात अब चूँकि अंधेरा और कुछ कर नहीं सकते तो वहाँ पे पूरा जहाँ जहाँ जो भी मिल रहा था, हम लोग चेक कर रहे थे, फोटोग्राफर फ़ोटो खींच रहा था, फिर बाकी बहुत सारे जितने भी बाकी जर्नलिस्ट थे वो वहाँ पहुँचे हुए थे। मुझे याद है आज भी कि करीब तीन चार बज गए और हम लोग लगातार चल रहे थे उसी छः किलोमीटर के दायरे में, कभी इधर कभी उधर, जहाँ जहाँ plane का कोई मलबा मिले वहाँ पे उस उधर भी। ये करते करते करीब सभी लगभग थक गए। फिर ये हुआ कि अब अंधेरे में और क्या करें, तो कुछ लोग माचिस से कुछ लाइटर से भी जलाते थे रोशनी के लिए, लेकिन कब तक रोशनी होती। तो फिर ये हुआ कि अब कुछ हो नहीं सकता, तो उजाले का वेट करते हैं, सुबह सूरज निकलने का वेट करते हैं। तो हम सब करीब, मुझे आज भी याद है, छः आठ दस एक अलग अलग सब ग्रुप में एक खेत की पगडंडी पे बैठ गए और पगडंडी पे बैठकर बस इसी पूरे हादसे के बारे में बात हो रही थी, इसी से रिलेटेड अपनी अपनी स्टोरीज़ के बारे में बात हो रही थी। और वो बात का सिलसिला ऐसा, और एक तरफ लगातार बॉडी जलने की जो गंध थी, बू थी, वो नाक में आ रही थी हर एक के। वो एक अजीब सा एहसास था उस वक्त। तो बैठे हुए थे सब पगडंडी पे, कुछ वक्त गुजरा, अंधेरा था चारों तरफ, कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। कुछ अपने साथी जो सिगरेट पी रहे थे वो जब जलाते थे तब थोड़ी सी रोशनी दिखती थी। तो चारों तरफ मलबा, और ये भी पता नहीं लाशें कहाँ कहाँ हैं, कितनी दूर हैं, क्योंकि अंधेरा था। साढ़े ग्यारह बजे पहुँचे ही थे, रोशनी का कोई इंतज़ाम नहीं था। आज जो वहाँ पे मदद और बाकी सुबह होते होते बहुत सारे जो रिश्तेदार थे जिनको पता चला था वो लोग भी वहाँ पहुँचने शुरू हुए थे। लेकिन तब तक चूँकि दस किलोमीटर के दायरे में था तो ये भी नहीं था कि किसी एक जगह पे हो तो सरकार और वहाँ की प्रशासन वहीं पे ला के सारी लाइट वाइट का इंतज़ाम करे। तो मुझे अभी भी याद है कि जहाँ पे हम लोग थे वहाँ सुबह तक तो कोई लाइट वाइट का इंतज़ाम भी नहीं हुआ था। तो पगडंडी पे ऐसे ही बैठकर सुबह की रोशनी का इंतज़ार कर रहे थे, आठ दस लोग बैठे हुए थे। बात करते करते सभी खोए हुए थे। अचानक मतलब वो मेरा शायद पहला एक्सपीरियंस भी था कि एक अंधेरे में जब पहली रोशनी पड़ती है तो वो मंज़र कैसा होता है। तो आमतौर पे जो पहली सुबह की जो आपको उजाला होता है वो सूरज से नहीं होता है, सूरज बहुत लेट निकलता है। सूरज से पहले सूरज के आने की जो रोशनी होती है, आसमान से जो उसकी कालिमा है जो वो छटती है, तो वो नीला आसमान, उसकी रोशनी भी ज़मीन पर पड़ती है और उससे भी काफ़ी कुछ दिखाई देता है। ये मुझे उस दिन बारह तेरह नवंबर की रात को इसका एहसास हुआ और मैंने अपनी आँखों से देखा। तो जैसे ही सुबह की एक पहली छोटी सी हल्की सी रोशनी जब पड़ी, जहाँ पे हम लोग बैठे हुए थे खेत में, तो हम जितने भी थे वो एक साथ उछल गए और एक साथ उछल के खड़े हुए, न सिर्फ उछल के खड़े हुए बल्कि पीछे की तरफ भागे। उसकी वजह ये थी कि जहाँ पे हम लोग बैठकर पिछले करीब एक डेढ़ घंटे से पगडंडी पे बैठे हुए थे, जहाँ कई बहुत सारे लोग बैठ के सिगरेट पी रहे थे और ऐसे आगे राग भी झाड़ रहे थे। जब रोशनी पड़ी तो क्या दिखाई देता है कि हमसे दो हाथ आगे कम से कम छः से सात लाशें पड़ी हुई हैं और उनमें से दो तीन लाशों के सर ही नहीं है, किसी के हाथ नहीं है, किसी के पैर नहीं है। तो बस मतलब इससे ज़्यादा तो देखा भी नहीं गया, और लेकिन जैसी वो रोशनी पड़ी और ये मंजर दिखाई दिया तो एक साथ पूरी बदन में सेहरन और एक सिर्फ मैं नहीं जितने भी थे सभी का रिएक्शन एक ही तरह का था और सब पीछे की तरफ भागे। थोड़ी देर फिर नॉर्मल होने में लगा क्योंकि ये सोच रहे थे कि हम कितनी देर से यहाँ पे बैठे हुए थे और सामने क्या था। पीछे जब भागे तो फिर पता चला कि हम में से पीछे के कई पैरों के नीचे कुछ मुलायम मुलायम चीज़ पड़ी, तो इत्तेफाक से पीछे भी कुछ लाशें पड़ी हुई थी जिसके ऊपर से होकर हम लोग गुजरे। तो जब वो मुलायम मुलायम चीज़ें पड़ी और इत्तेफाक से मुझे वो चीज़ भी याद है कि इस इस 12 नवंबर से पहले आ, पहली बार मैंने ज़िंदगी में अपना सबसे एक महंगा शूज़ जूता ख़रीदा था प्यूमा का, और मतलब मेरी नज़र में वो बहुत ज़्यादा महंगा था उस वक्त, तो पैसे इतने थे नहीं और उसको ख़रीदे हुए मुश्किल से हफ्ता भर भी नहीं हुआ था और बड़ा उसको मैं मतलब संभाल के रखता था, पहनता था। तो जब पीछे हटा और उसका मुलायम कुछ लगा कि मेरे, तो मुझे पहले ये लगा कि कुछ मिट्टी विट्टी नहीं है, लेकिन जब लाशें दिखाई दी उसके बाद फिर अजीब सा पैर के अंदर भी हुआ कि ये क्या किया मैंने। उसके बाद मैंने जब जूते को ऐसे उठा कर देखा यूँ, तो नीचे से पूरा जो शोल था वो लाल हो रहा था और मुझे नहीं मालूम उसमें कुछ तो मांस के लोथड़े भी शायद चिपके हुए थे। तो बस वो उतना ही देखा गया। उसके बाद फिर एक बार एकदम मतलब ऊपर से नीचे तक सिहर गया और हाथ भी लगाने की हिम्मत नहीं हुई, तो एक पैर से ही दूसरे पैर का जूता और फिर दूसरे से पहले का जूता निकाला और वो वहीं पे फेंका, पहनने की हिम्मत नहीं हुई। उसके बाद मुझे नहीं मालूम, फिर दिन भर खैर बाकी सब चीज़ें रिपोर्टिंग करता रहा। दोपहर के बाद मौका मिला तो वहीं चरखी दादरी में एक रेलवे स्टेशन है, उस रेलवे स्टेशन के बाहर कुछ चप्पल वाले बैठे हुए थे, वहाँ पे जाकर चप्पल ख़रीदा, फिर वो पहना क्योंकि अगले दो तीन दिन तक वहीं रहना था।
तो ये तो उसकी कहानी थी। उसके बाद जब हम लोग नॉर्मल हुए, फिर रोशनी, दिन का उजाला, तो आसपास में फिर देखना शुरू किया। जहाँ देखो खेत में, और वो सारे खेत थे, आ, वहीं पे कुछ न कुछ लाशें, कई कई ऐसी लाशें जो plane में सी सीट पे बैठते हैं, सीट बेल्ट लगाकर, चूँकि हवा में plane था, सीट बेल्ट सबने लगा रखा था, सीट बेल्ट के साथ बॉडी। और चूँकि सऊदी एयरलाइंस में आग लग गई थी तो इसलिए ज़्यादातर बॉडी एकदम जो थी वो ऐसा लग रहा था कि मट्टी का खिलौना है, सीट पे बैठा हुआ है, बेल्ट का बकल चिपका हुआ है, बाकी तो लेदर जल गया लेकिन बकल उसका चिपका हुआ है पेट के ऊपर। और एकदम उसको देख के वैसे ज़्यादा वो भी नहीं हुआ क्योंकि ऐसा लग रहा था कि बिल्कुल खिलौना टाइप मट्टी का, तो उस बॉडी को देख के कुछ नहीं हो रहा था। लेकिन जो बाकी कटी फटी बॉडी थी, ख़ासतौर पे कज़ाक एयरवेज के जो सैंतीस के सैंतीस लोग थे, उनकी लाशों की हालत सबसे ख़राब थी। मतलब तीन सौ उनचास लोग मरे थे। अब जाहिर सी बात है मैं गिनती नहीं करूंगा कि मैंने तीन सौ उनचास के तीन सौ उनचास की लाशें देखी होंगी, लेकिन क्योंकि वो पॉसिबल भी नहीं था, आ, हिस्सों में था, किसी का हाथ नहीं, किसी का पैर नहीं, किसी का कमर नहीं, किसी का सर नहीं, किसी का धड़ नहीं। लेकिन जितनी तरह की आप लाशें इमेजिन कर सकते हैं, आप सोच सकते हैं कि एक इंसान की लाशें कैसी कैसी हो सकती हैं, मैं ये दावा करता हूँ कि उस रात मैंने वो देखी कि एक इंसान की लाश कैसी कैसी हो सकती है, किस किस शक्ल में हो सकती है, कैसे कैसे उसकी हालत हो सकती है। लाशों के इतने टुकड़े थे कि दोपहर के बाद चूँकि अलग अलग जगहों पे बिखरा हुआ था तो हाथ से उठाने में भी वक्त लग रहा था। तो वो पहली बार मैंने अपने करियर में ये भी देखा कि वहाँ पे एक ट्रैक्टर लाया गया और जिससे सीमेंट बालू उठाते हैं, उससे चूँकि मट्टी में टुकड़े भी बहुत सारे थे लाशों के, तो जो कर्मचारियों को बुलाया गया था वो बाकायदा उस जो मकान बनाने में यूज़ होता है सीमेंट बालू उठाने के लिए, उससे लाशों को उठा उठा के और ट्रैक्टर में डाला जा रहा था। किस लाश, कौन सी लाश किसकी है किसकी नहीं है, पहचानना तो खैर मुश्किल था, क्योंकि या तो जली हुई थी या फिर हिस्से अलग अलग थे, तो सर किसका है, धड़ किसका है, हाथ किसके हैं, पैर किसके हैं, ये बड़ा मुश्किल काम था। तो वो सारी चीज़ें उठाई। फिर दोपहर तक ये था कि सारे लोग पहुंच चुके थे, जितने रिश्तेदार थे लोगों के वो सब आए, और एक अजीब सा मातम का माहौल था।
और वहीं पे फिर पता चला कुछ मुंबई से इस plane के जो क्रू मेंबर्स थे उनमें से भी कुछ लोग आए थे। एक एयर होस्टेस थी इसमें जो सबसे सीनियर उस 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 फ्लाइट में सऊदी एयरलाइंस की, वो मुंबई की थी और उसकी ये लास्ट फ्लाइट थी। उसको एक्चुअली उसने इस्तीफ़ा दे दिया था क्योंकि उसकी इंगेजमेंट होनी थी। तो अब चूँकि सऊदी एयरलाइंस का हेडक्वार्टर सऊदी अरब में है तो उसको ये कहा गया था कि आपका जो एक्सेप्शंस है और बाकी जो आपका हिसाब किताब सब कुछ होगा वो एक बार आप वहाँ आकर करेंगे। तो ये उसकी लास्ट बतौर एयर होस्टेस आखिरी फ़्लाइट थी। वहाँ जाकर उसको हिसाब किताब और अपना सब कुछ करना था और नेक्स्ट डे उसको वापस मुंबई आना था और उसके बाद उसको नौकरी उसने छोड़ दी थी क्योंकि उसकी सगाई हो चुकी थी। और ये आखिरी फ़्लाइट ही उसकी ज़िंदगी की आखिरी फ़्लाइट हो जाती। उसकी पहचान हो गई थी क्योंकि उसका जो बैच था यहाँ पे नेम, वो उसके ज़रिए उसकी पहचान हुई थी। और मुझे याद है जब उसकी शिनाख्त हुई थी वहाँ पे उनके सारे फैमिली के लोग भी थे वो, तो ये भी समझ में नहीं आ रहा था कि वो उस शिनाख्त करने के बाद खुश थे, क्योंकि एक तो ये था कि वहाँ पे लाशें, कौन सी लाशें किसकी है, किसके अपनों की है, किसके नहीं है, ये सबसे मुश्किल काम था। लेकिन जिसकी लाश पहचान में आ जाए, वहाँ उस गम में यही उनकी खुशी थी कि चलो कम से कम उनका अपना उनको मिल तो गया, चाहे मुर्दा की ही शक्ल में मिला हो। तो वो वो भी मुझे अभी तक हमेशा याद रहता है कि जब इस एयर होस्टेस की उस नेम प्लेट की वजह से पहचान हुई थी, और तो उनके घर वालों और उसके जो कुलीग सब थे उनके चेहरे पे वो मतलब खुशी ज़्यादा थी या गम था, क्या था मालूम नहीं। लेकिन ज़्यादातर बदनसीब ये थे कि जिनकी लाशों की पहचान नहीं हो पाई। दो दिन तक। अच्छा, ये एक इसमें एक और भी उस वक्त आया था कि कई बार ऐसी चीज़ें भी होती हैं जो बड़ी अफसोसनाक और शर्मिंदगी भी होती है, इंसानियत का सर शर्म से झुक जाता है। जब ये हादसा हुआ उसके बाद अगले दिन सुबह जब आसपास के गांव के लोगों को पता चला तो बहुत सारे गांव वालों ने, अच्छे लोग थे, उन्होंने मदद की। जैसे हम ही लोग गए थे तो बाहर से लोग आए हैं, या जो बेचारे जिनके लोग सवार थे जो मारे गए, उनको पानी पिलाना, उनका ख्याल रखना, ये सब भी कर रहे थे। बट कुछ बुरे लोग भी थे, उन्होंने इस इस मातम का भी फ़ायदा उठाया और जहाँ जहाँ जैसे दस किलोमीटर के दायरे में सारा मलबा बिखरा हुआ था तो बैग उठाकर ले जाना, लाशों से जेवर निकाल लेना, ये सारी चीज़ें भी हुई, पर्स निकाल लेना। बल्कि उस उस रिपोर्ट में एक मैंने ये लिखा भी था उस वक्त जनसत्ता में कि हम लोग जब बैठे हुए थे, उसी रात की बात है, तो कुछ गांव के लोग आसपास के भी आ गए थे। अचानक हमने देखा कि एक दिखा रहा है गांव वाला एक लाश, और अंधेरा था तो पता नहीं था, तो उसी अंधेरे में उसने उस औंधे मुँह लाश पड़ी हुई थी, पीछे का पॉकेट दिख रहा था, उसने उसमें से पर्स निकाला और एक दूसरे किसी एजेंसी का फोटोग्राफर था, वो उसी वक्त फ़ोटो खींच रहा था तो फ्लैश जो उसने फ्लैश जलाया तो पता चला तो उसने उसको डांटा भी, लेकिन वो निकल गया। तो ये चीज़ें भी हुई जो अफसोसनाक थी, लेकिन ये एक मुट्ठी भर लोग थे, बाकी गाँव के लोगों ने बहुत मदद की और बड़ा ख्याल भी रखा सबका। इसके बाद खैर हम दो दिन हम लोग वहाँ रहते हैं, वहीं से स्टोरी भेजते हैं, सब कुछ करते हैं। वापस दिल्ली आते हैं, फिर दिल्ली में स्टोरी फाइल करते हैं और तब दिल्ली आकर एक और कहानी पता चलती है। नेक्स्ट डे जब फिर मैं तीसरे दिन इसके लिए फिर मैं जामिया ओखला, जहाँ आप बाटला हाउस इनकाउंटर आपने सुना कहानी, उसी एरिया में तो वहाँ की एक कहानी सामने आती है। इसी सौ, असल में इस सऊदी एयरलाइंस में जो 270 289 पैसेंजर थे, उनमें से ज़्यादातर मतलब 250 के करीब वो थे जो सऊदी अरब में रोज़गार के लिए जाते थे, वहाँ वो नौकरी करते थे। और इनमें से भी ज़्यादातर वो लोग थे जो बेचारे छोटे मोटी नौकरी के लिए जाते थे और किसी तरह माँ बाप उनके पैसे जोड़ करके उनको भेजते थे कि वो जाएँगे तो यहाँ घर का खर्च चलेगा, ऐसे लोग ज़्यादा थे। तो उन्हीं में से एक शख्स ओखला का था जो नौकरी के सिलसिले में उसको वीज़ा लगा था और सऊदी के कंपनी में काम मिल गया था, तो वो जा रहा था और उसकी फ़्लाइट थी बारह नवंबर की इसी सऊदी एयरलाइंस के सेवन सिक्स थ्री नंबर से। लेकिन वो ज़िंदगी में पहली बार plane में बैठ रहा था, कभी plane में इससे पहले बैठा नहीं, तो बहुत सारी चीज़ें पता नहीं था। तो इस चक्कर में और चूँकि पूरी फैमिली उसको फिर छोड़ने गई, पहली बार बेटा विदेश जा रहा है, सऊदी अरब जा रहा है, तो पूरा लगभग ख़ानदानी एयरपोर्ट पहुंच गया था छोड़ने के लिए। और उस छोड़ने छुड़ाने में, विदाई में वो जब अंदर पहुंचा तब तक बहुत लेट हो गया। और वहाँ पे काउंटर पे सऊदी एयरलाइंस का जो काउंटर था उसने कहा कि अब आप देर हो गए, इस फ़्लाइट में तो अब जगह नहीं है। तो उसने कहा कि भैया हमारी टिकट तो कंफर्म है। तो हुआ ये था कि एक और पैसेंजर था जिसकी टिकट कंफर्म नहीं था उस दिन का, वेटिंग लिस्ट में था और वो वहाँ खड़ा हुआ था, इसका टिकट कंफर्म था। तो उसके साथ ये प्रॉब्लम थी जिसका टिकट कंफर्म नहीं था कि उसके वीज़ा का की जो मियाद है वो ख़त्म हो रही थी और किसी वजह से वो उस फ्लाइट से जाना चाहता था, वरना उसकी जो भी नौकरी थी वो दाव ख़तरे में पड़ जाती। तो जो वहाँ पे काउंटर पे लेडी बैठी हुई थी वो रिक्वेस्ट करती हैं फिर इससे कि ठीक है आप लेट हैं, आपका टिकट कंफर्म है, लेकिन ये शख्स, इसकी प्रॉब्लम ये है कि फिर इसका वीज़ा का भी इशू है और एंड टाइम पे इसे नौकरी मिली है और कुछ चीज़ें थी जिसकी वजह से ये जा नहीं पाया पहले, और अब एकदम इसका डेडलाइन है, ये नहीं पहुंचा तो इसकी नौकरी भी जाएगी, इसका टिकट और ये सारे पैसे भी बर्बाद हो जाएंगे, गरीब घर से है। तो वो जो ओखला का लड़का था वो भी बड़ा मतलब शरीफ इंसान, और देखिए कहाँ क्या होता है।
और ये कहती है कि तुम बेफिक्र रहो, दो दिन बाद फ़्लाइट थी दूसरी। उसने कहा कि नेक्स्ट डे मतलब ये बारह नवंबर की बात है, चौदह नवंबर की फ़्लाइट में मैं तुम्हारा टिकट कंफर्म कर देती हूँ अभी। तो तुम्हारे लिए कोई इशू है नहीं, ज्वाइनिंग का भी कोई उसने पूछ लिया था तो उसने कहा नहीं है। तो उसने कहा तुम दो दिन बाद भी जा सकते हो तो तुम्हारी ज्वाइनिंग हो जाएगी, इसकी प्रॉब्लम आ जाएगी। तो उसने भी कुछ अपनी मर्ज़ी से फैसला लिया और उसने कहा ठीक है, भेज दीजिए आप। और वो नहीं गया खुद, उसने उसको भेज दिया जिसके टिकट कंफर्म नहीं था। अब ये वापस बाहर आ जाता। अच्छा इस बीच में इसके घर वाले इसको छोड़कर वापस घर लौट आए, ओखला। जैसे ही ओखला घर लौटते हैं, लगभग एक डेढ़ घंटा बीत चुका था, घर आते ही अचानक टीवी पे खबर आ गई थी कि सऊदी एयरलाइंस plane जो है वो क्रैश कर गया है चरखी दादरी के पास। अब जब ये लोग घर पहुंचते हैं तो अचानक पड़ोसी बताते हैं कि ये कोई plane crash कर गया है। तो अब ये पता करते हैं तो पता चलता है वही है जिसमें अभी अभी इसको छोड़ कर आए हैं। तो वहाँ रोना पीटना शुरू हो जाता पूरी फैमिली उनकी, मतलब अंदाज़ा लगा सकते हैं क्या होगा कि अभी अभी तो छोड़ कर आए थे। तो ये उल्टे पैर घर के अंदर भी दाखिल नहीं होते, पड़ोसियों से जैसे ही पता चलता है पूरी की पूरी फैमिली वापस एयरपोर्ट की तरफ भागती है, क्योंकि अब आगे की जो भी जानकारी कहाँ पे हुआ, कैसे हुआ, वहाँ तक कैसे जाएंगे, शायद एयरपोर्ट के लोग ले जाएंगे। तो इस उम्मीद में ये सब रोते पीटते हुए वापस एयरपोर्ट पहुंच जाते हैं। इधर ये जिसने अपनी टिकट दूसरे को दे दी, ये एयरपोर्ट से बाहर निकलता है और उसके बाद ये अपना ऑटो पकड़ता है। ऑटो पकड़ के ये ओखला पहुंचता है। जब ये ओखला पहुंचता है, अपनी गली में पहुंचता है, तो जिन पड़ोसियों ने, कुछ पड़ोसी भी साथ चले गए थे जो उस गली में रह गए थे, ये इसको देखते हैं बैग वैग के साथ, तो उसमें से एक दो तो भूत भूत करके चिल्ला के भाग जाते हैं, क्योंकि उन्हें मालूम था कि plane में उसको बैठा कर आए, छोड़ कर आए अंदर तक। लेकिन फिर ये उनको बताता है कि भैया ऐसा है, मैं गया ही नहीं, तब उनको वो होता है। अब ये दरवाजे के पास जाता तो देखता घर में ताला लगा हुआ है, तो फिर वो बताते हैं कि ऐसे ऐसे खबर मिली तो सारे घर वाले तो वहाँ गए। अब वहाँ से कुछ लोग जब एयरपोर्ट पहुँचते हैं तो उनको बताया जाता है चरखी दादरी एयरपोर्ट ने भी, आईजीआई एयरपोर्ट ने अपनी तरफ से इंतज़ाम किया ऐसे रिलेटिव्स के लिए और वो ख़ास बसों में और वो उन लोगों को भेजने का। तो उनमें से ये हुआ कि कुछ लोग चरखी दादरी जाएंगे, कुछ लोग लौट आएंगे। तो इसकी फैमिली के कुछ लोग जो हैं वो सब चरखी दादरी के लिए बस में चले जाते हैं, कुछ लोगों को घर भेज दिया जाता है। तो जब वो रात को घर लौटते हैं, इस चक्कर में करीब बज चुका था ग्यारह, साढ़े ग्यारह या बारह, ये दरवाजे पे ताला लगा हुआ और अपना बैग लेकर बैठा हुआ है। जब इसके रिश्तेदार घर आते हैं, दरवाजे पर देखते हैं तो उनकी भी चीख निकल जाती है।
उन्हें समझ में नहीं आता क्या रिएक्ट करें। फिर वो खैर अपनी जब कहानी बताता है, तब उन्हें यकीन होता है, उसके बाद फिर वहाँ खबर दी जाती है, जो चरखी दादरी जा रहे थे, फिर वो लोग लौट कर आते हैं। और दूसरा जिसके जाना नहीं था, जिसकी वेटिंग लिस्ट में टिकट थी, वो उस हादसे में मारा जाता है। तो ये भी है कि मौत पे हर एक का नाम लिखा होता है, वक्त, जगह सब कुछ तय होता है, ये इससे भी पता चलता है। वरना ये इस दिन उसको जाना था, ये गया नहीं, और जिसको नहीं जाना था वो चला गया। तो और वो आज भी जो ओखला की जिस लड़के की कहानी सुना रहा हूँ वो आज भी सलामत है अच्छा है। और उसके बाद वो सऊदी अरब गया, काम भी किया। तो ये थी पूरी इसकी कहानी। लेकिन अब ये हुआ कि जब ये हादसा हुआ तो उसमें एक चीज़ और है कि ये चूँकि इंडियन एयर स्पेस में हुआ था तो सऊदी एयरलाइंस ने हम क्लेम भी किया कि फिर भैया आप मुआवजा दीजिए, जो लोग मारे गए हैं उन सबको भी, क्योंकि ऑलरेडी इसका जो आप plane में ट्रैवल करते हैं तो उसका इंश्योरेंस भी होता है तो वो इतने लोगों के मौत का बहुत बड़ी रकम होती, फिर plane का अलग होता। है तो इसके बाद लेकिन हमारी जो अपनी इन्वेस्टिगेशन थी उसमें ये थी कि गलती हमारी आईटीसी की नहीं है, गलती टोटली जो है वो कजाक एयरवेज़ के पायलट की है। लेकिन यह है कि इस पर सही इन्वेस्टिगेशन हो, इसके लिए अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, जापान और सऊदी अरब, india के अलावा इनकी एजेंसियों ने, इनके एक्सपर्ट्स ने आकर पूरे मामले की जांच की। अपने यहाँ दिल्ली हाई कोर्ट के एक रिटायर्ड जज की अगुवाई में कमेटी बनी जिसने इस मामले की जांच की और उन सब की जांच की रिपोर्ट आखिर में यही आई कि ये पूरा जो एक्सीडेंट था ये कजाक एयरवेज़ के पायलट की गलती थी और उसकी दो वजह थी, एक उसकी अंग्रेज़ी की समझ कम होना और दूसरा मीटर, किलोमीटर और नॉटिकल माइल्स के बीच में कन्फ्यूज़न। हाँ, तो ये चीज़ें हुई जिसकी वजह से आ, एक तो भारत सरकार को मुआवजा देने में बहुत सारी मतलब थोड़ा राहत मिली, लेकिन उन लोगों को जो मारे गए थे उन लोगों के घर वालों को भी मुआवजा मिला। लेकिन ये बड़ा एक अफसोसनाक हादसा था कि बीच आसमान में एक आग का गोला उठता, दो plane आमने सामने टकरा जाते हैं और ऐसा बहुत कम होता है दुनिया में। लेकिन ये होना था और वो भी हिंदुस्तान की ज़मीन और आसमान में होना था, तो ये हुआ। 12 नवंबर 1996 की ये कहानी थी। अब मैं कहूँगा दीपक से इससे जुड़ा हुआ जो भी सवाल हो, और ये मैंने इसलिए बहुत सारे लोगों की अब मुझे लगता है शिकायत दूर हो, हो जानी चाहिए, क्योंकि इतना मेल मेरे पास आया इसको लेकर कि सर आपने तीनों कहानी में घालमेल कर दिया था, तो मुझे आज आपको ये सुनाना पड़ा। जी
सर इसी से रिलेटेड सवाल है। सबका कहना है कि आपने रिपीटेड टेलीकास्ट किया है और सबको लग रहा है कि ये रिकॉर्डेड है तो आप पहले ये बता दीजिए लाइव है रिकॉर्डेड नहीं है।
हाँ,
और कई लोग कह रहे हैं कि आपने पहले सर
देखो क्राइम क्राइम में एक सबूत मांग, सिर्फ लाइव कह दूंगा तो ये मैं बनावटी भी कर सकता हूँ। एक आध दो नाम बताओ ताकि यकीन हो जाए कि ये लाइव है।
सर नाम के लिए बता रहा हूँ दिव्यांशु राज जी ने कहा है कि वो अपने वो कह रहे हैं कि आज आप पहली बार अपने दोस्तों के साथ देख रहे हैं।
दिव्यांशु राज हैं, ये बिल्कुल होंगे।
नाम है रवि नीलव अभिषेक दीप शुभम किस
रवि, नीलभ, अभिषेक, दीप, शुभम,
दीप शुभम दिव्यांशु राज जी इनके साथ बैठ के आपके प्रोग्राम देख रहे हैं अभी।
अच्छा है दिव्यांशु राज। नहीं मैं सच बता रहा हूँ, मैं मेरे पास आज मतलब दो स्टोरी ऑलरेडी थी जो मैं सुनाना चाहता था, एक आज एक कल, लेकिन मैं कई दिनों से इस, इस सारे जो मेल ट्रेल चल रहा था मैंने देखा तो मुझे लगा कि अच्छा उसमें कई सवाल भी थे इसको लेकर। उन सवालों को मैंने इस कहानी के ज़रिए उसमें आप लोगों को जवाब भी मिल गया होगा जो बहुत सारे लोगों ने पूछा है। तो उनकी ये थी कि सर आप टाल रहे हैं, लगातार टाल रहे हैं, आप डिटेल में बताइए, डिटेल में बताइए। तो मुझे लगा कि मुझे मायूस भी नहीं करना चाहिए और इसीलिए ये पूरी डिटेल में मैंने ये कहानी आपको सुनाई।
सर एक सवाल है ए बी जे ट्यूटरल्स कोटा से, वो सर पूछ रहे हैं कि माधवराव सिंधिया जी की विमान हादसे में के बारे में बताइए जिसमें आपके हेड रिपोर्टर श्री जी रंजन झा जी की निधन हुआ था।
फिर वही बात वही आ जाती है कि फिर कहेंगे कि वही सुना रहा हूँ। किन्होंने पूछा है?
Sir A B J tutor Kota से।
अच्छा, ए बी जे ट्यूटर कोटा से। माधवराव सिंधिया जिस पे plane में थे वो छोटा plane था और वो एक कानपुर में रैली थी, इलेक्शन रैली के सिलसिले में गए थे। मौसम ख़राब था और कानपुर से पहले ही वो plane मौसम ख़राब होने की वजह से फंस गया और crash कर गया, जिसमें हमारे अपने कैमरामैन, एक रिपोर्टर रंजन झा, इसके अलावा हिंदुस्तान टाइम्स के एक जर्नलिस्ट, इंडियन एक्सप्रेस के माधवराव सिंधिया खुद, उनके पीए, इनकी मौत हो गई थी।
सर सनी जी का सवाल है कि आ, आपको कभी किसी दूसरे चैनल से लियोर ऑफर या कुछ ऐसे ऑफर आए हैं जो आपको बहुत लुक्रेटिव लगे आज तक के अलावा? पैसे उसे।
सनी जी, ऐसे ऐसे आप लोग सवाल पूछेंगे तो कैसे काम चलेगा?
सर नीरव जी का सवाल है कि आज बहुत डैशिंग लग रहे हैं आप।
देखिए, ये सनी जी इन सवालों को रहने दीजिए फिर। हाँ,
सर नीरज जी कह रहे हैं कि आप आज आप बहुत डैशिंग लग रहे हैं।
थैंक यू नीरज साहब, thank you very much. Delhi में अब मौसम बदल रहा है, सर्दी आ गई है और मुझे सर्दी का मौसम बहुत अच्छा लगता है। हालांकि जो दिल्ली में जिस तरीके की सर्दी पड़ती है वो वाली सर्दी, वरना बहुत सारे मैं मेल पढ़ता हूँ जो हमारे crime tak फैमिली के लोग बाहर में रहते हैं, उनका मेल पढ़ पढ़ के तो मैं देखता हूँ कोई कहते हैं कि इतना माइनस टेम्परेचर में है, इतना हवा हालत ख़राब हो रही है। तो वैसी भी सर्दी नहीं, लेकिन दिल्ली की सर्दी जो है वो बहुत अच्छी होती है और मुझे बड़ा मज़ा आता है दिल्ली की सर्दी में।
सर एक सवाल था जो बहुत ऊपर चला गया, उनका सवाल था कि जैसे आप रिपोर्टर हैं, आपको इन सब चीज़ों के बारे में पता कैसे चलता है? अगर पता चलता है तो बहुत सारी घटनाएं हो रही होती हैं, तो आप एक पल में रिपोर्टर को कैसे सब कुछ पता लग जाता है?
देखिए, ये बड़ा एक सिंपल सा वो है, आप जब जिस फील्ड में होते हैं जिसमें आप काम करते हैं तो आप एक दिन में सब कुछ नहीं सीखते हैं, ना एक दिन में आपका नेटवर्क बनता है ना सोर्स बनता है। एक रिपोर्टर वही अच्छा है जिसके जितने ज़्यादा सॉलिड नेटवर्क हो, जितना बड़ा नेटवर्क हो और जिस चीज़ के लिए वो काम कर रहा है वहाँ उसकी सही पकड़ और पहुँच हो। जैसे सपोज़ मैं बेसिकली क्राइम की ही बात करूँगा, क्राइम रिपोर्टिंग का मतलब है कि एक क्राइम रिपोर्टर के पुलिस के अंदर अच्छे नेटवर्क होने चाहिए जो उसे अंदर की खबर दे सके। एक क्राइम रिपोर्टर अच्छा वो है कि जो न सिर्फ पुलिस बल्कि लोग अगर उसके आसपास कुछ होता है तो वो फ़ौरन उसको बता सकें। आ, जो अंडरवर्ल्ड है, क्राइम की दुनिया है, वहाँ पे भी उसकी ऐसी होनी चाहिए कि कोई भी खबर निकाल सके या उन तक पहुँच सके। तो जितना आपका अच्छा नेटवर्क होगा, जितना सॉलिड नेटवर्क होगा, जितना भरोसेमंद नेटवर्क होगा, उतना आप बेहतर होंगे और फिर उसी हिसाब से आपको सारी खबरें फटाफट पता चल जाएंगी। वरना हम लोग भी इंसान हैं, ऐसा नहीं है कि यहाँ बैठा हुआ हूँ इस वक्त दिल्ली में और अभी कुछ बैंगलोर में या कोलकाता में या आसनसोल में या पटना में कुछ हो जाए तो हमें यहाँ बैठे बैठे पता चल जाएगा, पता चलता है। लेकिन उसकी वजह यही होता है कि जो सोर्सेज होते हैं हमारे, जो नेटवर्क होता है, वो फ़ौरन बता देते हैं। तो बस यही होता है आपके पेशे में।
सर अमिकेत कुमार जी का सवाल है कि हमारी एटीसी को कजाक एयरवेज के प्रोटोकॉल्स, रूल्स और स्टैंडर्ड्स का नहीं पता था और इस घटना के बाद एविएशन अथॉरिटी ने कुछ बदलाव किए हैं क्या? अमिकेश कुमार, अमिकेत, अमिकेत, सॉरी, अमिकेत कुमार।
अनिक अमिकेत कुमार जी, बिल्कुल हमारे एटीसी की इसमें गलती नहीं थी, लेकिन कजाक एयरवेज का ये भी मैं आपको बताऊं कि जो सऊदी एयरलाइंस का जो पायलट थे वो बड़े एक्सपीरियंस 9800 किलोमीटर आवर्स का एक्सपीरियंस था फ्लाइंग का, जबकि जो कजाक एयरवेज का जो पायलट था उसको 9200 आवर्स फ्लाइंग का एक्सपीरियंस था। तो 9200 कम नहीं होता, एक्सपीरियंस था काफ़ी। लेकिन वही है कि वो इंग्लिश के एक्सेंट और उस चक्कर में और ये जो मीटर और किलोमीटर और नॉटिकल माइल्स ये वाली जो कन्फ्यूज़न थी उसकी वजह से थी, और इसीलिए एटीसी और वो सारी जो बातचीत थी वो रिकॉर्डिंग सुनने के बाद ही सारा ये जजमेंट भी आया। लेकिन उसके बाद फिर बहुत सारी चीज़ें हुई। एक ये जो एयर स्पेस में कॉलेजन के सिलसिले में कुछ ऐसे सिस्टम या टेक्निक थे वो उस वक्त हमारे पास नहीं थे, वो डेवलप किया गया। और फिर और भी चीज़ों में सुधार हुआ एविएशन में नाइन्टी सिक्स के बाद। तो बहुत सारी चीज़ें बदली। जैसे पहले ये था कि दिल्ली में अगर फॉग है तो plane लैंड नहीं करने में मुश्किल होती थी, लेकिन अब एंटी फॉग डिवाइस भी है जिसकी वजह से आप कितना भी डेंस फॉग हो आप plane को लैंड करा सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें धीरे धीरे बदल रही हैं।
सर एक शैलेश जी हैं, वो पूछ रहे हैं, मतलब वो कह कह रहे हैं कि धारवी जी उनकी एक बे, बेटी हैं, चार में चार महीने की हैं और आपकी यंगेस्ट व्यूअर हैं, तो एक बार उनका नाम ले लीजिए।
कौन है?
शैलेश और उनकी बेटी का नाम है धारवी।
सलह जी नमस्कार। और धार्मिक बेटा कैसे हो आप? हमेशा अच्छे रहो।
सर भानु शो
छोटे छोटे बच्चे जब इस तरह की बातें करते हैं तो अच्छा लगता है, लेकिन फिर मन ये भी कहता है कि वो इस तरह की कहानियाँ बिल्कुल ना सुने।
सर एक भानु जी का सवाल है, मतलब उन्होंने आपसे रिक्वेस्ट की, सर मेरी वाइफ इतनी पसंद करती है कि वो प्रेग्नेंट है और आने वाले जो उनका बच्चा है वो आप आपके नाम पे रखना चाहते।
हम्म। भानु जी आपसे मेरी शायद पहले भी बात हुई है, आप बिल्कुल अपनी पत्नी का ख्याल रखें, इंशाअल्लाह सब अच्छा होगा और जल्दी आप बाप बनेंगे। और जब आप पिता बने, बाप बने तो बताइएगा ज़रूर, ताकि हम crime tak के परिवार के साथ इसको शेयर भी करें।
सर यूएसए में एक स्पेशल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है हम्म। कोई भी crash होता है तो क्या india में भी उसी तर्ज पे कोई एजेंसी बनी है?
नहीं, ऐसी कोई एजेंसी नहीं है जो crash से रिलेटेड। हमारे पास जो अपनी इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी है या एविएशन से जो लोग हैं, एविएशन अपने एक्सपर्ट्स जो हैं, वही ये सारी चीज़ें करते हैं।
सर शारविन शेलके जी हैं वो बोल रहे हैं कि कल्पना चावला की स्पेसक्राफ्ट crash पर कभी आप कहानी सुनाइए।
शालविन शेलके जी, मैं बिल्कुल कल्पना चावला के ऊपर और भी कुछ लोगों ने कहा है, मैं डिटेल में आपको सुनाऊँगा क्योंकि कल्पना चावला में भी मुझे याद है कि मैं दो तीन दिन तक कुरुक्षेत्र में था, जहाँ से वो स्कूलिंग की थी उन्होंने, बाद में यूएस चली गई थी। और जब ये हादसा हुआ था तो और इत्तेफाक से के भी कल्पना चावला को लेकर केबीसी में एक सवाल भी पूछा गया था, तो मैं जल्दी पूरी आपको डिटेल में कहानी सुनाऊँगा।
सर अर्चित अर्चित शर्मा जी कह रहे हैं कि उन्हें क्राइम की कहानियाँ कभी अच्छी नहीं लगती लेकिन आपकी पर्सनैलिटी और आप जिस वे में कहानी सुनाते हैं वो उनको बहुत पसंद है और ये उन्हें समझना अच्छा लगता है क्राइम की स्टोरीज।
थैंक यू अर्चित साहब, आपको crime tak की कहानियाँ पसंद है। आ, मैं बस जैसे कहानी होती है वैसे ही सुना देता हूँ। और मैं सच में ये पहले भी कई बार आप लोगों से कहा हूँ और कई लोग अब भी लिखते हैं, पूछते हैं, कभी सोच समझ के कुछ बोलता नहीं हूँ। बस हाँ, सब्जेक्ट के बारे में पता होता है, कहानी जो भी इंसिडेंट हुआ उसके बारे में जानकारी होती है, लेकिन उसको कैसे पिरोना है, कैसे परोसना है, कैसे बोलना है, इस बारे में ना कभी तैयारी की है और ना मैं मतलब सोचता हूँ। इसी से एक और आज ही एक मेल आया था, और ये पहले भी आया बहुत सारा, कि मैं दिन भर क्राइम की खबरें करता रहता हूँ, अभी रात को नौ बजे आपको कहानियाँ भी ऐसी ऐसी सुनाता हूँ, फिर वारदात भी है, मतलब क्राइम के अलावा तो और कोई रिपोर्टिंग के अलावा कुछ है नहीं। तो मैं अपने आप को फिर नॉर्मल या कूल कैसे रखता हूँ, ये चीज़ें जहन पे हावी कैसे नहीं होती हैं, तो उसका जवाब यही है कि ये मेरा पेशा है क्राइम रिपोर्टिंग, मैंने इसको खुद चुना है, आ, मेरा पैशन भी है ये क्राइम रिपोर्टिंग। तो जब तक रिपोर्टिंग होती है या जो मेरा प्रोफेशनल डिमांड है इसकी वो है, तब तक ही मैं इसमें डूबा रहता हूँ। एक बार मैं जब इन चीज़ों से हटता हूँ तो फिर मैं इसके बारे में नहीं सोचता हूँ, फिर बाकी भी है, घर है, फैमिली है, दोस्त हैं, इन सब के बारे में सोचता हूँ, हर वक्त इसके बारे में नहीं सोचता हूँ। हाँ, कई बार ऐसा होता है, कुछ इंसिडेंट होता है जो आपके जहन में जल्दी जाता नहीं है। जैसे इसी इंसिडेंट में जो आपको चरखी दादरी का मैंने दो तीन बार भी जिक्र किया कि जब हम पहुँचे थे तो वहाँ पे चूँकि आग लगी हुई थी सऊदी एयरलाइंस के plane में और लाशें भी बहुत सारी जल रही थी, तो एक अजीब सी वहाँ की हवा में गंध थी, जो लाश जलने की जो गंध क्या होती है वो मुझे पहली बार उस दिन एहसास हुआ था। तो उसके बाद जब मैं दिल्ली लौटा था तो जब भी मैं खाना खाने बैठता था या फिर मेरे कपड़े कुछ भी नहा लूँ धो लूँ, मुझे तब भी लगता था मेरे कपड़े से वही स्मेल आ रही है, मेरे अंदर से वही चीज़ें आ रही हैं। तो मैं तो कई बार दो दो तीन तीन बार नहाता था और खाना खाने बैठता था तब भी वही लगता था। तो मैंने करीब एक डेढ़ महीने तक उस दौरान में मैंने नॉनवेज खाना छोड़ दिया था क्योंकि खाया नहीं जाता था, वो हमेशा वही चीज़ें, वही गंध, वही स्मेल। तो कई बार ऐसा होता है जब ये चीज़ें आपके दिमाग से जल्दी जाती नहीं है।
सर शरीन जी ने एक पूछा है कि आप इसराइल के एयरक्राफ्ट हाईजैक रेस्क्यू पर भी कभी बताइए।
मैं इसराइल के हाईजैक की भी आपको जल्दी कहानी सुनाऊँगा।
सर भानु जी ने कहा है कि उनकी बच्चे अभी तक जन्म भी नहीं लिया तो इसलिए कायदे से वही यंगेस्ट फ़ैन है उनकी बीवी हैं।
बिल्कुल भानु जी, मैं चाहता हूँ जब वो हों तब बताइएगा फिर, ताकि मैं एक आपके साथ सेलिब्रेट भी करूँ।
सर कई लोग पूछ रहे नॉटिकल माइल जो आपने बताया वो क्या चीज़ है? नॉटिकल माइल
ये एक टेक्निकल टर्म है, जैसे माइल्स जो होता है डायरेक्शन के हिसाब से, लेकिन मेरी मैथ बड़ी कमज़ोर और घटिया है।
सर नॉटिकल माइल ऐसे पा, पानी वाले के लिए।
तुम तो खुद फिजिक्स के हो तो कुछ सवालों के जवाब दे दो।
सर नॉटिकल माइल्स वो पा, जो पानी के रास्ते होते हैं उनको बताने के लिए होते हैं।
हाँ हाँ तो हाँ तुम फिजिक्स के हो ना?
एक mile one point six kilometre कुछ ऐसे। हाँ सर।
ये ये जो दीपक है, ये बहुत ही ब्रिलियंट स्टूडेंट फिजिक्स का है, इसको साइंटिस्ट वाइंटिस्ट बनना था, पता नहीं ये कहाँ से ये क्राइम राइम में पैशन में ये घुस गया है। और तुमको अब भी कह रहा हूँ, तुम कुछ अच्छा कर लो।
सर कई लोग व्यापम घोटाले के बारे में सुनना चाहते हैं आपसे। क्या था कैसे?
लिस्ट है, व्यापम घोटाले भी लिस्ट में है, मैं जल्दी सुनाऊँगा, आपको वादा है। बस चूँकि एक नौ बजे का वक्त होता है और यही काफ़ी होता है और ये इसमें इतनी सारी कहानियाँ होती कि कई बार कुछ पहले आ जाती हैं, कुछ लेट में, लेकिन मैं वादा है आपको सुनाऊँगा और सैकड़ों हज़ारों कहानियाँ, आप बेफिक्र रहें, मैं आपको ज़रूर सुनाऊँगा।
सर जावेद मलिक जी कह रहे हैं कि वो सहारनपुर से हैं तो एक बार उनका सहारनपुर का नाम ले लीजिए।
हाँ जावेद मलिक साहब सहारनपुर से हैं, थैंक यू वेरी मच, आप देखते हैं। और सहारनपुर में मेरे एक दो दोस्त हैं और मैं कई बार गया हूँ, बल्कि कई बार नहीं, तीन चार बार गया हूँ।
सर भारत के इतिहास के जो सीरियल किलर है उसकी एक सीरीज़ निकाल के अगर आप कहानी कभी सुना पाएँ जो हिस्ट्री में से।
ठीक है, india के जितने भी सीरियल किलर हैं, कभी आपको बहराम की सुनाई थी, इसके अलावा बहुत सारे हैं, अभी लेटेस्ट भी बहुत सारे हैं। एक एक करके मैं सीरियल किलर की भी आपको सारी कहानियाँ सुनाऊंगा। एक ऑपरेशन ब्लू स्टार के बारे में भी बात हो रही थी, मैं कोशिश करूँगा ऑपरेशन ब्लू स्टार इसी सैटरडे को उसमें विजुअल और वीडियो भी डालूँ तो ज़्यादा बेहतर आप लोग समझ सकेंगे, तो वो दिखाऊंगा।
सर लालू यादव के ऊपर कोई कहानी फॉडर स्कैम के ऊपर सेट सिंगर।
चारा घोटाला लालू यादव आ, कैसे क्या हुआ था, बिल्कुल मैं ये भी इंटरेस्टिंग कहानी है, मैं आपको सुनाऊंगा।
सर उड़ीसा और गुजरात से रिलेटेड आपने कभी कोई कहानी नहीं सुनाई?
उड़ीसा और गुजरात, एक ने कहा था मुझे किसी ने कि अभी उत्तराखंड से भी नहीं सुनाई, जबकि उत्तराखंड में मैंने आ, कहानी सुनाई है जिसमें एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर ने अपनी बीवी के सत्तर टुकड़े किए थे।
सुनाई थी।
उड़ीसा और गुजरात, गुजरात की भी मैंने सुनाई है, लतीफ़ जो डॉन जिसके बारे में हाल में ही सुनाई। उड़ीसा की स्टोरी शायद अभी नहीं सुनाई है, तो मैं जल्दी वहाँ की भी सुनाता हूँ।
सर बस।
तो आज के लिए इतना ही, कल नौ बजे फिर मुलाकात होगी एक नई कहानी के साथ। और आज की कहानी मैंने आपको इसलिए फिर लास्ट में भी कहता हूँ कि बहुत सारे लोग लगातार कह रहे थे कि आपने अलग अलग कर दिया था, मुझे डिटेल में सुनना, इसलिए आपको चरखी दादरी की कहानी सुनाई। तो कल मिलेंगे नौ बजे, तब तक आप सब अपना ख्याल रखें, अच्छे रहें और यूं ही crime tak की कहानियाँ सुनते रहें। Thank you.